Gorakhpur में सीएम योगी ने बड़ी सौगात दी है। सीएम योगी ने यहां नगर की नवनिर्मित इमारत का लोकार्पण किया है। वहीं 15 इलेक्ट्रिक बसों को भी हरी झंडी दिखाई। उन्होंने खुद बस की सवारी भी की और ये बसें गुरुवार से शहर में अलग अलग रूटों पर चलेंगी। इसके साथ ही सीएम ने 525 करोड़ की दो सौ बासठ परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास भी किया।
योगी आदित्यनाथ ने आज Gorakhpur में 15 इलेक्ट्रिक बसों को हरी झंडी दिखाई और अब उसी बस से मुख्यमंत्री यात्रा कर रहे हैं। मुख्यमंत्री के साथ Gorakhpur के सांसद Ravi Kishan और तमाम जो विधायक हैं वो भी इस बस में सवार हैं। ये बस Gorakhpur में तीन अलग अलग रूटों पर चलेगी। कुल 25 बस हैं जो Gorakhpur में चलने वाले हैं और कल से इन तमाम बसों के जरिए लोग सफर करेंगे। पाँच रुपए से लेकर के सैंतीस रुपए तक का किराया रखा गया, बेहद सस्ता किराया। और शहर में लगभग तीन दर्जन ऐसी जगहें हैं जहां पे इनके स्टॉपेज बनाए गए हैं और इन्हीं स्टॉपेज पे बसें रुकेंगी। माना जा रहा है कि पूरी तरह से प्रदूषण मुक्त इन बसों के जरिए जब लोग यात्रा करेंगे तो Gorakhpur में जो एक जाम की दिक्कत थी ऑटो की या फिर दूसरे साधनों की, उससे मुक्ति मिलेगी ही मिलेगी और साथ ही एक सुरक्षित यात्रा जो होती है वो इन बसों के जरिए होगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ स्वयं आज जिस बस में सवार हैं, इस बस की जो ड्राइवर हैं वो पूजा नाम की युवती हैं जो Gorakhpur की पहली बस ड्राइवर हैं, इलेक्ट्रिक बस ड्राइवर। मुख्यमंत्री ने अपने संबोधन में इनका जिक्र भी किया और ये बताया कि Gorakhpur के लोगों के लिए ये जो बस है, 25 बसें जो Gorakhpur में चल रही हैं वो आने वाले दिनों में बेहद आ, काम की साबित होंगी और लोग एक जगह से दूसरी जगह इन बसों से यात्रा कर सकेंगे। वीडियो जर्नलिस्ट प्रदीप के साथ दीपक श्रीवास्तव, न्यूज़ स्टेट Gorakhpur.
बीते कई समय से अयोध्या, काशी के बाद मथुरा वृंदावन को लेकर अब चर्चा सुनाई पड़ रही है। वहीं बुधवार को सीएम योगी ने अमरोहा में रैली के दौरान मथुरा और वृंदावन का भी मुद्दा उठाया। सीएम योगी ने राम मंदिर और काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का जिक्र करते हुए कहा कि हमने राम मंदिर बनवाया, काशी में कॉरिडोर बन चुका है और मथुरा वृंदावन कैसे छूट जाएगा।
हमने कहा था अयोध्या में प्रभु राम का भव्य मंदिर निर्माण का कार्य प्रारंभ कराएंगे। मोदी जी ने कार्य प्रारंभ करा दिया है ना, खुश हैं? अयोध्या में राम मंदिर बनने से खुश हैं सभी लोग। और अभी काशी में भगवान विश्वनाथ का धाम भी भव्य रूप से बन रहा है, आपने देख लिया ना। और फिर मथुरा वृंदावन कैसे छूट जाएगा, वहां पर भी काम भव्यता के साथ आगे बढ़ चुका है।